जो लोग अपने आपको हिंदू कहते हैं वो 24 गंटा हिंसा- हिंसा- हिंसा नफरत- नफरत- नफरत असत्य, असत्य, असत्य यह विशे बहुत गंबीर है पूरे हिंदू समाज को हिंसक कहना यह गंबीर विशे है नाइ, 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 को छिपाया नहीं जा सकता वीपक्स के नेता जी ने केटो गोरी कली कहा है कि जो अपने आपको हिंदू कहते हैं वो हिंसा करते हैं मैं फीर से रिपीट करना चाहता है उनका वाक्य था जो अपने आपको हिंदू कहते हैं वो हिंसा की बात करते हैं हिंसा करते हैं मान्यवर इस देश में साइद इनको मालूम नहीं है करोड़ों लोग अपने आपको घर्व सही हिंदू कहते हैं क्या वो सभी लोग हिंसा की बात करते हैं हिंसा करते हैं शिव जी कहते हैं दरो मत दराओ मत अभे मुत्रा दिखाते हैं अहिंसा की बात करते हैं त्रिशूल को जमीन में गार देते हैं और जो लोग अपने आपको हिंदू कहते हैं वो 24 गंटा हिंसा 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 नफरत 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 आप हिंदू हो ही नहीं हिंदू धर्में साफ लिखा है सत्य के साथ होना चाहिए सत्य से पीछे नहीं हटना चाहिए सत्य से नहीं धरना चाहिए अहिंसा हमारा प्रतीक है अभे मुद्रा ऐसे की जिए, अभे मुद्रा इसे की जिए, अभे मुद्रा आप बात समझें, ये इसमें चिला रहे हैं, कि तीर जांपे दिल में लगा है दिल में जाके तीर लगा है इसलिए ये चिला रहे हैं, लेको चुप हो गए बेचे स्वीकल सर, चुप हो गए सब मानियस आप प्रतिपश्च के नेता हैं किसी की भावनाओं को टेस्ट नी पहुचे ये जो विशय बहुत गंबीर है पूरे हिंदू समाज को फुणिशक कहना नहीं नहीं नरेंज्र मौदीजी पूरा हिंदू समाज नहीं है बीजेप पूरा हिंदू समाज नहीं है RSS पूरा हिंदू समाज नहीं है यह सब हिंदू है मानने अज़र जी प्रतिफक्स के नेता आज बहली बार इस सजन को संबोधित कर रहे है मैं दो नियम रूल 349 और रूल 352 के संबन में आपका ध्यान आकर्शित करना चाहता है सबसे पहले तो प्रतिफक्स के नेता को बोलने का तरीका आना चाहिए 349 349 जो 12 है वो इस पर्ष्ट रूप से कहता है शेल नौट सिट और स्टेंड विद बैक तूर्ड दो चेर वो लगाता है आपकी तरफ फीट करके खड़े हैं नियमों के खिलाफ है जो उनको शोबा नहीं देता दूसरा दूसरा अध्यक्ष महोद है दूसरा अध्यक्ष महोद है अध्यक्ष महोद है आर्टिका रूल 352 रूल 2 ये कहता है मेक पर्सनल रेफरेंस बाइव बेव फेकिंग एन ऐलिगेशन इंपुटिंग आ मोटीव तो और एक कॉस्टिनिंग दा बोना फाइडी इन्होंने पूरे विपक्ष के सदस्यों पे नहीं बलकि इससे बाहर जाकर पूरे एक हिंदू समाज के उपर एलिगेशन लगाया है इनकी बोना फाइड लगाया है इनके ख़़वने ना तरिका गराता है ख़़वने लगाया है मान्य अध्यक्षी सोर सराबा करकर इतने बड़े वाक्या को छिपाया नहीं जा सकता विपक्ष के नेता जी ने केटोगोरिकली कहा है कि जो अपने आपको हिंदू कहते हैं वो हिंसा करते हैं मैं फी से रिपीट करना चाहता है उनका वाक्य था जो अपने आपको हिंदू कहते हैं वो हिंसा की बात करते हैं हिंसा करते हैं मान्य वर इस देश में साइद इनको मालूम नहीं है करोड़ों लोग अपने आपको गर्व से हिंदू कहते हैं क्या वो सभी लोग हिंसा की बात करते हैं हिंसा करते हैं हिंसा की बावना को किसी धर्म के साथ जोड़ना और ये सदन में और सन्वाइदानिक पज़ पर बैठे हुए व्यक्ति ने मैं मानता हूँ मानेवर उन्होंने इसकी माफी मागनी चाहिए मानेवर मानेवर मैं उनको एक गुजारीज भी करना चाहता हूँ कि इसलाम में अभय मुद्रा इस पर इसलाम के विद्वानों का मत एक पर वो ले ले गुरु नानक साब की अभय मुद्रा पर एस जी पीसी का मत वो ले ले और मानेवर अभय की बात तो इनको करने का कोई अधिकार नहीं है आपात काल में पूरे देश को इनोंने भय भीत करा यह को लोगों को जल में डाला और अतांक वैचारी का अतांक अगर कभी था वैचारी का अतांक अभी था तो आपता अपात काल के बग था और मानेवर मानेवर दिल्ली में दीन रहाडे हजारो सीख बाईयों का कतलियाम उनके इसासर में हुआ है आज हो भाई की बात कर रहे है मानेवर मेरा आप से अगरा है के स्री राहूल गांदी नेता प्रतिपक्स पहला भासन होने के बावजूद माभी मागनी चाहिए ना के वलसदन उने देश की माभी मागनी प्रतिपक्स